हिंदू कई देवी देवताओं की पूजा करने का विधान है और सभी की पूजा का अलग महत्व होता है। ऐसा माना जाता है कि सभी देवताओं के पास अद्वितीय शक्तियां हैं, जिनकी पूजा से भक्तजनों की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। मुख्य रूप से गणेश और लक्ष्मी को सफलता और समृद्धि प्रदान करने के लिए जाना जाता है, जबकि सरस्वती को ज्ञान और बुद्धि की देवी के रूप में पूजा जाता है। वहीं हिंदुओं में एक प्रमुख देवता शनिदेव को एक शक्तिशाली देवता के रूप में पूजा जाता है, जिन्हें बुरी नजर से बचाने और बाधाओं को दूर करने के लिए विशेष रूप से पूजा जाता है। वहीं मान्यता यह भी है कि यदि शनिदेव की पूजा में कोई त्रुटि रह जाए तो भक्तों को पूजा का फल नहीं मिल पाता है। शनिदेव की पूजा में मुख्य रूप से उनके सामने दीपक जलाना जरूरी माना जाता है। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए अगर आप भी हर शनिवार दीपक जलाती हैं तो आपको कुछ विशेष बातों और नियमों का पालन जरूर करना चाहिए। किसी भी पूजा पाठ का दीपक प्रज्वलित करने से गहरा आध्यात्मिक संबंध और महत्व है। दीपक का प्रकाश अज्ञान को नष्ट कर देता है और ज्ञान प्रदान करता है। यह शुभता, धन, स्वास्थ्य और समृद्धि लाता है। यह मन में नकारात्मक प्रवृत्तियों को दूर करने का कारक माना जाता है। इसे हमारे संदेश को भगवान तक पहुंचने का एक जरिया भी माना जाता है। भगवान शनि को प्रसन्न करने के लिए भी हम उनकी शिला या छवि के सामने दीपक जलाते हैं, हमारी कामनाएं पूर्ण हो सकें। शनिदेव के लिए सबसे शुभ सरसों के तेल को माना जाता है, इसलिए शनिवार के दिन सरसों के तेल का ही दीपक जलाना चाहिए। इस दिन सरसों का तेल घर के इस्तेमाल के लिए नहीं खरीदना चाहिए, बल्कि आप इसे शनिवार के दिन अगर जरूरतमंद को दान में दें तो आपके लिए शुभ हो सकता है। शनिवार को शनिदेव की छवि के सामने दीपक जलाकर उनकी पूजा करें। सरसों के तेल से जलाए गए दीपक से किया गया पूजन शनिदेव को स्वीकार्य होता है। आपको ध्यान में रखना है कि कभी भी टूटे हुए दीपक का इस्तेमाल न करें। ऐसा माना जाता है कि पूजन में टूटे हुए दीपक के इस्तेमाल से व्यक्ति की बुद्धि क्षीण हो सकती है और शनिदेव नाराज हो सकते हैं। दीपक जलाते समय तेल में काले तिल जरूर मिलाएं। तिल मिलाकर दीपक जलाने से शनिदेव की विशेष कृपा प्राप्त होती है। शनिदेव के पूजन के साथ भगवान हनुमान की मूर्ति को तेल और काली उड़द दाल से पूजन करें। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए हनुमान जी हनुमान जी के बारह नाम का पूजन भी एक उपाय है। ज्योतिष के अनुसार शनिदेव के सामने दीपक जलाने का सबसे शुभ समय सुबह पाँच बजे से लेकर दस बजे तक का माना जाता है और शाम को पाँच बजे से सात बजे तक का समय सबसे अच्छा होता है। ऐसा माना जाता है कि इस शुभ समय में ही शनिदेव का पूजन करें और उनके सामने दीपक जलाएं तो मनोकामनाओं को पूर्ति होती है।